जी अस्सलाम वालेकुम बच्चों, कैसे हैं बेटे आप लोग, खैरियत से हैं? ठीक है बेटे, लास्ट टाइम हमने सिनोनिम्स पढ़े थे, ए वाले पढ़े थे बेटे, बी वाले नहीं पढ़े। चलो आज थोड़े से बेटे ज़्यादा पढ़ेंगे, बच्चों वाला काम है, आसान आसान ही है। ठीक है, बी सी डी तक पढ़ लेते हैं आज हम। अच्छा जी, पेज नंबर है मेरे पास सिक्स राइस बुक का, ठीक है, और इसमें जो सिनोनिम्स है बी वाले है बेटे, बैलेट, बैलेट पेपर आपने सुना होगा, ठीक है, पोलिंग स्टेशन सुना होगा, ये किस किसकी बेटे, ये किसकी बेटे वोकेबलरी होगी फिर, ये इलेक्शंस की, ठीक है, तो बैलेट पोल को बोलते हैं। बोदर करना बेटे, अनॉय करना, इरिटेट करना, ठीक है, नीचे बैठ के बेटे, नीचे बैठ के, ठीक है, अनॉय करना, इरिटेट करना, बोदर करना बेटे। बेयर बेटे, बेयर फुटेड होता है, नेकेड, नंगे पाँव। ब्रांच बेटे किसको बोलते हैं, डिपार्टमेंट्स को बोलते हैं, ठीक है, शाखें जो है ब्रांच, ब्रांचेज हैं उनकी डिपार्टमेंट है। फ्रेंचाइज, ठीक है, फ्रेंचाइज भी इसी को बोलते हैं। बीट करना बेटे, डिफीट करना। ब्रेव, करेजियस, ब्रेवरी बेटे, ठीक है, शिवलरी एक वर्ड होता है ब्रेवरी, ठीक है, करेज। ब्यूटीफुल बेटे, प्रिटी। बिगिन किसको कहते हैं बेटे, कॉमेंस करना, स्टार्ट करना, ठीक है। अच्छा जी, ब्रेक डाउन बेटे, कोलैप्स, कोलैप, कोलैप्स कर गया सिस्टम, ठीक है, सॉफ्टवेयर कोलैप्स कर गया बेटे, ब्रेक डाउन हो गया है। अच्छा जी, पर्सन भी बेटे जब डेथ हो जाती है कोलैप्स हो गया, नर्वस ब्रेक डाउन हो गया, ठीक है। अच्छा जी, बिहेव एक्ट है, bright, sparkling, shining, glittering, brilliant बेटे, बम्बास्टिक, फैंटेस्टिक, गॉर्जियस, बिलीवेबल बेटे, प्लॉजिबल, ट्रस्टवर्दी, ट्रस्टवर्दी, ये जो मैं लफ्ज साथ बोलता हूँ लिख लिया करे, छोटा सा वर्ड, ठीक है। अच्छा जी, बेंडी बेटे किसको बोलते हैं, जो बेंड हो सकती है, फ्लेक्सिबल हो सकती है, ठीक है, अनरिजिड जो होती है। ब्रिंग समथिंग बैक, ये समथिंग लिखा हुआ है, ठीक है। री इंट्रोड्यूस, बाद में बेटे दोबारा से री इंट्रोड्यूस कराना, जैसे नोकिया तैतीस दस था, अब ये फिर जो है ना उसे री इंट्रोड्यूस करा दिया। गाड़ियाँ कुछ बंद होती है कुछ अरसे के लिए, दोबारा बेटे ब्रिंग समथिंग बैक कर देते हैं। बेनिफिशियल बेटे किसको बोलते हैं, फेवरेबल, एडवांटेजियस होता है एक वर्ड, ठीक है, डिस्काउंटेड। ब्रिंग समथिंग ऑन का मतलब होता है कोज होना, रीजन होना, ठीक है, इंपैक्ट होना, इफेक्ट होना। बिसाइड्स, एनीवे, एक्सेप्शंस। ब्रॉड बेटे किसको बोलते हैं, वाइड को, ब्रॉड, वाइड। बिड, टेंडर, जो भी बेटे एक छोटा सा टास्क दिया जाता है। प्रोजेक्ट। बिल्ड अप करना बेटे, accumulate, pile up, sum up, gather up, इकट्ठे करना। बिजियर बेटे वियर्ड, बेजार होना बेटे। Business, commerce, trade, trade. Buy करना, परचेज करना। ब्लेमलेस बेटे आ चुका है, ब्लेमलेस इनोसेंट को बोलते हैं, जबकि ब्लेम्ड बेटे एक्यूज्ड को बोलते हैं। दोनों एक दूसरे के एंटोनिम भी हैं, एक्यूज्ड और इनोसेंट बेटे, ब्लेम्ड और ब्लेमलेस। ब्लो अप बेटे एक्सप्लोड।
जी। कैलेमिटी बेटे डिजास्टर है, कैटास्ट्रोफ है। बेटे मोबाइल पे आप ओपन कर लें, आपके मोबाइल में ये है। प्यारे भाईजान लास्ट वन आपको कह रहा हूँ, करें ओपन। हाँ जी, मोबाइल नहीं है भाई, बेटे आप पीछे बैठ जाओ, इनके साथ बैठ जाओ। अच्छा जी, कैलेमिटी डिजास्टर, कमेंट करना बेटे, रिमार्क करना, प्रेज करना, कॉम्प्लीमेंट देना, कॉम्प्लीमेंट कहते हैं ना, कॉम्प्लीमेंट देना। कैंडी बेटे स्वीट है, स्वीट्स को कैंडी बोलते हैं। कॉमर्स बिजनेस पढ़ लिया, ट्रेड पढ़ लिया है, केयर क्वेश्चन है। कमिटेड बेटे dedicated, determined, passionate, enthusiastic. Casual किसको बोलते हैं? इनफॉर्मल को। कैजुअल ड्रेसिंग होती है, इनफॉर्मल। कम्युनिकेट करना, कन्वे करना। कैटास्ट्रोफ पढ़ लिया है। कंप्लीट और टोटल है बच्चों, कंप्लीटली टोटली है। कॉज ब्रिंग समथिंग ऑन, बेटे ये सी वाले जरा पढ़े, इनमें से कौन सा मुश्किल है? अभी कॉम्प्लीमेंट मैंने किसका बताया था? सिनोनिम, शाबाश, कोई बच्चा बताएगा? कमेंट का, शाबाश, ठीक है। कंप्लाई करना बेटे, कंफर्म करना, सामना करना। सर्टन बेटे श्योर। चार्टर वर्ड सुना है? चार्टर, चार्टर त्यारा, चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी, ठीक है। तो बेटे ये कॉन्स्टिट्यूशन को बोलते हैं चार्टर, लॉ को, कानून को। कंप्रीहेंड करना, क्या करना? अंडरस्टैंड करना, कंप्रीहेंड करना, शाबाश। कंप्रीहेंसिबल होगा तो बेटे अंडरस्टैंडेबल। चीट, चीट से क्या मुराद है? डिसीव, धोखा, ठीक है। Chiefly, mainly, largely, mainly and largely. Choices क्या होती हैं? ऑप्शंस होती हैं, सिलेक्शंस होती हैं। कंपल्सरी, ऑब्लिगेटरी, ठीक है। कॉम्प्लीमेंट्री भी एक वर्ड होता है, कॉम्प्लीमेंट्री, ठीक है। वो भी बेटे क्या होता है, जैसे कॉम्प्लीमेंट्री मैंने थोड़े दिन पहले वर्ड किसके लिए बोला था? वोकेबलरी के लिए। मैंने कहा था तीन महीने ये कॉम्प्लीमेंट्री चलेगा, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल हम जब खाना वगैरह कहते हैं भाईजान नॉन कॉम्प्लीमेंट्री है, खाली बोटियां नहीं खानी, सही है। तो कॉम्प्लीमेंट्री एक चीज लाजिम मलजूम है, उसके लिए होती है ये। अच्छा जी, चॉइस सिलेक्शन है, चूज सिलेक्शन है, चूजी पिकी है। और कंसील बेटे हाइड, कंसील करना छुपाना, हाइड कवर करना। कंसीटेड बेटे इमोडेस्ट, ठीक है, मोडेस्टी और इमोडेस्टी। कंडेम बेटे किसको बोलते हैं? सजा को। सेंटेंस, सेंटेंस किसको बोलते हैं? सजा को बोलते हैं, ठीक है। कन्फेस करना, एडमिट पढ़ चुके हैं। कॉन्फिडेंट भी सेल्फ अश्योर्ड पढ़ चुके हैं। कन्फाइन करना आ चुका है बेटे, टिक करें। रिस्ट्रिक्ट करना, कन्फाइन रिस्ट्रिक्ट करना, बाउंड करना, टिक कर लें। साइटेशन किसको बोलते हैं? साइट बेटे रेफरेंस, कोटेशन। साइटेशन रेफरेंस है, कोटेशन है। साइट करना बेटे हवाला देना। कॉन्फ्लिक्ट बेटे clash, quarrel, opposition. Cite, quote, confirm, comply पढ़ लिया है। क्लैरिफाई करना बेटे इल्यूमिनेट करना, ठीक है, लाइट अप करना।
एक्सप्लेन करना। Confuse, mix up. Hybridization word सुनिए, हाइब्रिड लिया है। अमलगेशन वर्ड सुना है, ठीक है, कंफ्यूजन होना, मिक्सअप होना, ठीक है। अच्छा जी, कनेक्ट करना बेटे, ज्वाइन करना। क्लास, लेसन, क्लास जमात, लेसन सबक। कंसिडरेबली, अप्रिशिएबल। क्लासीफाई करना, किस चीजों को बेटे कैटेगराइज करना, ठीक है। क्लासिफिकेशन वर्ड पढ़ा हुआ है ना बायो वालों, क्लासिफिकेशन करना बेटे, ब्रांचिंग करना, ठीक है, कैटेगराइज करना। अच्छा जी, कंसिडरेबली बेटे सब्सटेंशियली, इंपॉर्टेंटली। क्लियर बेटे ऑब्वियस है, ल्यूसिड है और ट्रांसपेरेंट है। ल्यूसिड और क्लियर काफी दफा आ चुका है बेटे। कंसिडरेट बेटे थॉटफुल। कंसोलेशन, कंफर्ट। कंसोलेशन क्या होता है बेटे? शाबाश को बच्चा बताएगा, तसल्ली देना, शाबाश, गुड, ठीक है जी बेटे। कंफर्ट करना, सुकून पहुंचाना, पैसिफाई करना, एक वर्ड होता है पैसिफाई, सुना हुआ है वर्ड ये पैसिफाई, ठीक है जी। अच्छा जी, कांस्टेंट बेटे फिक्स्ड। क्लेवर, इंटेलिजेंट, क्लेवर बेटे शार्प, इंटेलिजेंट। कॉन्स्टिट्यूशन पढ़ लिया है, क्लोज शट है। कंसल्ट बेटे रेफर टू, मशवरा। अच्छा जी, कोर्स बेटे रफ है, खुरदरी जगह होती है ना, कोर्स। क्रुक्ड, अनक्रुक्ड। और बेटे कोक्स क्या होता है? कोक्स, कोक्स कहते हैं मोटिवेट करना, स्टिमुलेट करना, परसुएड करना, ठीक है। नॉर्मा में परसुएड का वर्ड पढ़ा था, कोक्स करना, ठीक है बेटे। कंटेमिनेट बेटे इम्प्योर करना, इन्फेक्ट करना, गंदा करना, ठीक है। कंटेमिनेट बेटे इन्फेक्ट कर देना। कोलैप्स पढ़ लिया, कॉन्टिन्यूअल कॉन्टिन्यूस है, कलेक्ट भी पढ़ लिया, कम अक्रॉस बेटे सामना करना, इनकाउंटर। कंट्रेरी क्या होगा? ऑपोजिट। कंफर्ट पढ़ चुके हैं, कंट्रोल कर्ब आ चुका है बेटे, ये कर्ब करना, कंट्रोल करना, हॉल्ट स्टॉप करना। साइटेशन पढ़ लिया, कन्वर्सेशन पढ़, टॉक है बेटे, करेजियस पढ़ लिया, क्रिमिनल और क्रुक। कन्वे करना, कन्वे के लिए बेटे क्या वर्ड है हमारे पास? कम्युनिकेट करना, ठीक है। कन्विंस्ड बेटे मोटिवेटेड, सेटिस्फाइड। क्रूअल बेटे ये आ चुका है मर्सीलेस, टिक करें मर्सीलेस। कॉपी करना बेटे इमिटेट करना, मिमिक्री, ठीक है, इमिटेट। कर्ब बेटे आ चुका है कंट्रोल। क्योर बेटे किसको बोलते हैं? ट्रीटमेंट को, रेमेडी को। कॉरिडोर क्या होता है बेटे? हॉल, बरामदा। कस्टम क्या होता है? कस्टम हैबिट को बोलते हैं, रवायात, ट्रेडिशंस, आदात। कट बेटे चोपर होता है, चोपर टोका सा, कट। करेज बेटे ब्रेवरी। डी वाले भी पढ़ लेंगे, बहुत है सी वाले, ज्यादा हो गए, खुद ही कर लोगे फिर डी वाले।
फिर करवा दो कल, फिर ए टू डी। वैसे कितने हैं? ए टू ई है, डी कर लो, ठीक है, ए टू डी कर लो, डी पढ़ा देता हूं बेटे। डैम्प किसको बोलते हैं? वेट को, मॉइस्ट। डी टेस्ट बेटे हेत, वर्ड इधर लिखे लोथ भी, L O A T H E loath, ये भी आता है। डिसलाइक, ठीक है। डॉन बेटे किसको बोलते हैं? अर्ली मॉर्निंग को, डे ब्रेक। डस्क किसको बोलते हैं बेटे? सन सेटिंग को, सन राइजिंग को बोलते हैं dawn. Dawn to dusk word सुना हुआ है ना, ठीक है। डाइसी बेटे बोलते हैं रिस्की, डाइस होता है, डाइस फेंकते हैं हम जो, ठीक है, लूडो का दाना, तो रिस्की बेटे जो भी आ सकता है। डिफर करना बेटे वेरी करना, वेरी करना, ठीक है, वेरी नहीं vary, variations, variable, change, yes. Day break बेटे डॉन हो गया। डिफरेंशिएट, डिस्टिंग्विश। डेडली बेटे आया हुआ काफी दफा, लिथल एक वर्ड होता है, लिथल सुना है वर्ड लिथल? अच्छा जी, डिफिकल्ट हार्ड है, डिसीव पढ़ चुके हैं। डिमिनिश करना बेटे डिक्रीज करना, लेसन करना, एक वर्ड सुना होगा आपने एलिविएट, ए से लेसन, रिडक्शन, रिड्यूस करना, ठीक है जी, डिमिनिश करना। अच्छा जी, डिसेप्टिव बेटे मिसलीडिंग है, मिस इन्फॉर्म करना, मिसलीड करना। डायरेक्शंस, इंस्ट्रक्शंस। डर्टी बेटे सोइल्ड, मट्टी से है, डर्ट से है। एक डिब्री वर्ड होता है, debris, D E B R I S, ठीक है, डस्टी बोलते हैं उसको भी, ठीक है, फर्स्ट एड में पढ़ा होगा कहीं ना कहीं आपने। डेकोरेशन बेटे ऑर्नामेंट है, डिक्रीज पढ़ चुके हैं। डिसएडवांटेज बेटे डिप्राइव, डेडिकेटेड पढ़ लिया है। डिसएग्रीबल बेटे अनप्लेजेंट। डिड्यूस बेटे इसका कंक्लूजन लिखे बेटे, आउटकम, सारे बच्चे लिखे, ये इन्फर चाहे रहने दो, कंक्लूजन, आउटकम, डिड्यूस का जी आउटकम, कंक्लूजन, रिजल्ट। डिसअपियर बेटे वैनिश, ठीक है, डिसअपियर वर्ड्स बेटे यूज ऑफ सादी में पढ़ा था, शेख सादी वाले चैप्टर में। अच्छा जी, डिजास्टर कैटास्ट्रोफ बेटे पढ़ लिया। डिस्क्लोज बेटे क्या करना, रिवील करना, अनबॉक्सिंग होती है रिवील करना। डिफेक्टिव बेटे damaging, faulty, degree measure. Discount बेटे रिडक्शन। डिसग्रेस शेम बेटे शेम, तजलील करना। डेलिब्रेट बेटे प्लान्ड, डेलिब्रेटली बेटे इंटेंशनली, नोइंगली। डेलिकेट, डेलिकेट क्या होता है? पुनी, वीक, फ्रेजाइल, ठीक है, फ्रेजाइल नरमो नाजुक, कमजोर। डिस्टिंग्विश पढ़ लिया। डिस्ट्रेस बेटे डिस्कम्फर्ट, डिस्ट्रेस का मतलब डिस्कम्फर्ट। डिलाइट बेटे हैप्पी, जॉय, प्लेजेंट। डिमॉन्स्ट्रेट बेटे इलस्ट्रेट, और डिमोस्ट्रेट बेटे ये ऑब्जेक्ट होता है, ऑब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट। प्रोटेस्ट काट दें इसमें से।
डिस्ट्रीब्यूट करना बेटे, हैंड आउट्स करना, ठीक है, डिस्ट्रीब्यूट करना, ठीक है, ये जो आप पैम्फलेट्स वगैरह बेटे हैंड आउट्स होते हैं, ठीक है, ब्रोशर्स होते हैं। डोमेस्टिक बेटे लोकल को बोलते हैं, होम को बोलते हैं। डेनम बेटे, डेनम जो जीन्स पहनी हुई है इसे बेटे हम डेनम बोलते हैं, ठीक है। डेनम ये कैनवस होता है, जीन्स को बेटे जीन्स नहीं कहते, डेनम कहते हैं, डेनम। अब डेनम बेटे एक ब्रांड भी है, ठीक है, लिवाइस का। जी बेटे डाउटफुल बेटे डूबियस आ चुका है बेटे, तीन चार दफा आ चुका है, अंडरलाइन करें, दो तीन दफा अंडरलाइन करें, डूबियस डाउटफुल। डिपार्टमेंट ब्रांच हो गया है, डिपेंडेबल रिलायबल। ड्रिफ्ट करना बेटे फ्लोट, स्विम और बेटे फ्लोट में क्या फर्क होता है? और स्विम जानदार का, ठीक है, शाबाश। डिप्रेसिंग बेटे मिजरेबल, ड्रॉप फॉल है, डूबियस डाउटफुल हो गया है, डिप्राइव भी हो गया है, डेजर्ट बेटे अबेंडन में पढ़ लिया था। डम्ब और म्यूट बेटे नया वर्ड है, म्यूट और डम्ब, बहरे, बहरे वाले होते हैं ना, ये गूंगे, गूंगे और बहरे। डेस्टिनी फेट बेटे लक, ठीक है। डस्क बेटे नाइट फॉल, सन सेटिंग को। ड्वेलिंग बेटे रेजिडेंस को बोलते हैं, और डिटैचेबल रिमूवेबल बेटे ए टू डी ही रहने दें, ठीक है, कल डी तक ही पढ़ लीजिएगा। वैसे ई तक थे, ई में कुछ भी नहीं है, लेकिन आप डी तक रहने दें, सही है। क्या जी टेस्ट आपका क्लास में ही होगा कल, फिर रिकॉर्डिंग रोक देंगे ना, टेस्ट ले लेंगे कुछ देर के लिए। बेटे लेटर्स वाला चैप्टर ओपन करें। अच्छा बच्चों चैप्टर नंबर बेटे लेटर है, ठीक है, लेटर का पेज नंबर 134, 135 देख ले ज़रा। और बेटे सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट, सबसे ज़्यादा पिछले जो आठ दस दिनों से बेटे क्लास शुरू हुई है उसमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात बेटे आज से शुरू हो रही है, ठीक है। इसको हम बेटे बोलते हैं letter. Letters are frequently use for communication outside the organisation with parties, ठीक है। इसमें हमने क्या करना होता है बेटे, कम्युनिकेट करना होता है आउटसाइड the parties, ठीक है। इससे क्या मुराद है, अच्छा, इससे मुराद ये कि आ, एक बेटे ऑर्गेनाइजेशन है, उस ऑर्गेनाइजेशन ने दूसरी ऑर्गेनाइजेशन के साथ जो कम्युनिकेशन करनी है, बिजनेस कम्युनिकेशन करनी है, वो बेटे मुंह से नहीं होएगी, वो किससे बेटे लेटर से ही कम्युनिकेशन होनी है, ठीक है। जो ओरल बेटे कम्युनिकेशन है उसकी कोई वर्थ नहीं है, ठीक है। सारी जो कम्युनिकेशन होनी है वो वाया लेटर्स होनी है। सही हो गया बच्चों। अच्छा, अब ये, अब ये थोड़ा सा ना लेटर्स हमने ये भी समझना है कि लेटर बेटे ये किस तरह से चलेंगे, ठीक है। ये लेटर बेटे पर्सन टू पर्सन भी चलेगा, ठीक है, ये बेटे कंपनी टू कंपनी भी चलेगा, ठीक हो गया बेटे। अच्छा जी, कंपनी टू टू पर्सन भी चला जाएगा बेटे, और पर्सन टू बेटे टू कंपनी। अब ये जो पहले वाले हैं ये सेंडर है बेटे, दूसरे वाले रिसीवर है, ठीक हो गया। एक तो बेटे ये लेटर में हमने ये जज करना कि भाईजान ये लेटर किधर से जा रहा है, पर्सन से पर्सन को जा रहा है, पर्सन से कंपनी को, कंपनी से पर्सन को, या कंपनी टू कंपनी जा रहा है। ये हम स्टेटमेंट को पढ़ते हैं तो फिर बेटे हम जज कर लेते हैं, ठीक है। अभी वर्ड मैंने बोला स्टेटमेंट, अब इससे मैं एक नई चीज़ बेटे आप लोगों को बताने लगा हूँ। यहाँ तो लेटर बेटे आता है स्टेटमेंट में, यहाँ तो लेटर आता है बेटे स्टेटमेंट में, यहाँ लेटर आता है बेटे सिचुएशनल लेटर आता है, ठीक है, यहाँ बेटे लेटर आता है रीड्राफ्ट। लेटर आपको बेटे एक ही स्टेटमेंट के अंदर, एक ही क्वेश्चन के अंदर, अब मैं स्टेटमेंट को छोड़ रहा हूं, मैं कह रहा हूं क्वेश्चन, क्वेश्चन बीस नंबर का है, लेटर से रेलिवेंट, ठीक है। उसके क्वेश्चन में बेटे दो चीजें आपने बस जज करनी होएगी। पहले आपने क्या जज करना है कि भाईजान ये लेटर लिख कौन रहा है और किसको लिख रहा है, लेटर लिख कौन रहा है, इसमें सेंडर कौन हो सकता है और रिसीवर कौन हो सकता है, ठीक है, कौन है या कौन हो सकता है, आप कौन है, आप एज ए इस लेटर में एज ए बेटे किस हैसियत से आप जो है ना लेटर लिखने वाले हैं और जिसको लिखने लगे हैं उसको किस हैसियत से लिख रहे हैं। एक तो ये जज करना है इन चार चीजों से, ठीक हो गया। दूसरा बेटे आपने लेटर देखना है स्टेटमेंट है कि या क्वेश्चन आपका जो आया हुआ है वो क्वेश्चन एज ए स्टेटमेंट आया है या बेटे सिचुएशन आया है या रीड्राफ्टिंग है। स्टेटमेंट और सिचुएशन बेटे अगर थोड़ा सा लेटर छोटा हो जिसमें चीजें कम दी होती हैं, कोई पंद्रह से बीस वर्ड्स बेटे लिखे होते हैं उसने, ठीक है, तो फिर वो स्टेटमेंट है। समटाइम बेटे हमारे पास जो है ना ये तीस से बेटे हंड्रेड वर्ड्स तक जो है ना ये क्वेश्चन ही आ जाता है, एक क्वेश्चन ही बेटे हंड्रेड वर्ड्स का आ जाता है, उसमें वो सिचुएशन बता देता है, ठीक है। उसमें क्या बताता है बेटे, सिचुएशन बताता है, ठीक है। आप लोग बेटे पेज नंबर ओपन करें वन फिफ्टी वन, मिल गया राइज बुक पेज नंबर 151। इसमें पहला वाला बेटे जो लेटर नंबर है वो कह रहा है write a letter of recommendation for retiring employ sharing his her strength and weakness. ये बेटे एक स्टेटमेंट है, ठीक है। क्या है बेटे? ये स्टेटमेंट है, ठीक है। अब बेटे जरा इसी में आए लेटर नंबर 14 पे। ऊपर बेटे उसने 10 वर्ड्स का बेटे एक लेटर की स्टेटमेंट दे दिया मैं। अब नीचे वो लेकर आया है बच्चे लेटर नंबर 14 में, वो कहता है कि Badar Kamal distribute distributors of leading cosmetic brand during a recent heavy spell of rain one of its supply vans got stock stuck in water and 90% of items. अब बेटे इसमें क्या बता रहा है? सिचुएशन बता रहा है, ठीक हो गया बेटे। अब जब लंबी है डिटेल सारी बता देगा कौन सी कंपनी है, क्या क्या हुआ, इसमें सिचुएशन है, ठीक है। जैसे बेटे एक स्टेटमेंट है, आपने स्टेटमेंट वाले शॉर्ट एक लेटर लिख दिया, write a complain letter about damage product receive, बस ये क्या आई है बेटे? स्टेटमेंट आई है। अब सिचुएशन है, ठीक है। सिचुएशन ये है कि कहते हैं आप और आपके दादा वो हॉस्पिटल गए, ठीक है, उनके मैनेजमेंट स्टाफ ने आपके साथ मिसबिहेव किया, डॉक्टर ने सही तरह से चेक नहीं किया और वहाँ पर जो है ना गंदगी का निज़ाम बहुत बुरा था, ठीक है, सफाई का निज़ाम बुरा था। अच्छा, अब आप क्या आ रहे हैं, आप घर आ गए और आपने बेटे कंप्लेन लेटर लिखा। अब ये कंप्लेन लेटर स्टेटमेंट है कि सिचुएशन है? सिचुएशन है। उसमें आपने सिचुएशन अपनी डिस्कस की है कि ऐसे मैं और मैं मैं और मेरे दादा वो गए और जो जो बेटे वो सारी क्वेश्चंस में चीज़ें मौजूद थी। अब उन्हीं चीज़ों को आपने क्या करना होना था, एक्सप्लेन करना था, ठीक है। तो यहाँ तो स्टेटमेंट में लेटर आएगा, यहाँ सिचुएशन में। स्पीड में तो नहीं बात कर रहा, स्पीड में तो नहीं बोल रहा, ठीक है। अच्छा, यहाँ तो बेटे स्टेटमेंट में आएगा, यहाँ सिचुएशन में। थर्ड पे बेटे आएगा हमें रीड्राफ्टिंग आएगी। क्या आएगी? रीड्राफ्टिंग में क्या है, आपको बेटे पहले से लेटर लिखा हुआ आएगा लेकिन उसने कुछ गलतियां की होंगी, आपने क्या करनी है, उस वीकनेसेस को बेटे करेक्ट करना है और फिर सही करके लेटर को लिखना है, ठीक है। वैसे रीड्राफ्टिंग ना ही आए तो ज़्यादा बेहतर है, रीड्राफ्टिंग मुश्किल होता है। हमें लगता है यार ये लिखा लिखाया आएगा, किसी के लिखे हुए लिखाए पे हम बेटे वो गलतियां निकाल देते हैं जो ग्रामेटिकली ठीक होती हैं, आपके मुताबिक गलतियां होती हैं, ठीक है, और जो गलतियां होती हैं वो आपके मुताबिक ठीक होती हैं, तो इसलिए थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है। रीड्राफ्टिंग जिन बच्चों को आता है उनकी अटैम्प्ट लगी होती है। मैंने ये देखा, अभी भी एक सुबह बच्चा आया था, कहता सर रीड्राफ्टिंग में मैं परेशान हो गया था। मैंने कहा था इसका क्या है, ये तो सिंपल लिखा हुआ आएगा, मैं उसी को कॉपी पेस्ट करूंगा, जो मुझे लगेगा ये गलत है मैं ठीक कर दूंगा, ठीक है। तो उसकी वजह से अटैम्प्ट मेरा ख्याल इस क्वेश्चन की वजह से लगी हुई थी उसकी। तो पता चल गया बेटे स्टेटमेंट, सिचुएशन और रीड्राफ्टिंग क्या होती है, सही है। पेज नंबर अभी किधर थे आप, 151 पे थे, वापस आ जाए 135 पे, ठीक है। पेज नंबर 135 पर आ जाए। कोई बच्चा रीडिंग करेगा? आपके पास बुक है? ये, ये खोल, ओपन करो, आप रीडिंग करो सुने। Page number 135, format of letter. अच्छा बेटे अब हम पढ़ने लगे हैं, फॉर्मेट पढ़ने लगे हैं लेटर का, ठीक है।
अब फॉर्मेट है बेटे, वैसे कोई हार्ड एंड फास्ट बेटे उसने बताया नहीं हुआ कि कितने नंबर है, लेकिन मैं आपको बता देता हूँ बेटे एट प्लस ट्वेल्व की रेशो के साथ बेटे ये लेटर लिखा जाता है, ठीक है, एट प्लस ट्वेल्व की रेशो के साथ, ठीक है। फॉर्मेटिंग के जो मार्क्स हैं बेटे वो एट मार्क्स हैं, ठीक है। लेटर बेटे मतलब फॉर्मेट कैरीज मार्क्स, ठीक है। अब जो फॉर्मेट है उसके मार्क्स हैं, जैसे आप मैट्रिक में इंटर में लिखते थे, इंटर में फर्स्ट ईयर में दस नंबर का एप्लीकेशन या लेटर लिखते थे, चार नंबर फॉर्मेट के थे और बेटे छह नंबर बॉडी के होते थे, ठीक है। जैसे the principal लिखना है और कॉमा लगाना है और क्या क्या बेटे उधर इस्तेमाल करना है, ठीक है। वो सारी जो थी फॉर्मेटिंग बेटे उसमें चार नंबर और छह की, यहाँ पे बेटे आठ और बारह की रेशियो है, ठीक है, क्योंकि इसमें चीजें हमने ज्यादा लिखनी होती है, ठीक है। तो फॉर्मेट बेटे किस तरह से लिखना है ये बेटे बातें होंगी आज, और बॉडी, बॉडी के बारे में कल होगी। जी बेटे पेज नंबर 135, इसमें स्लाइड चलती होगी, दो चार ऊपर होंगे, फॉर्मेट ऑफ लेटर देख लें। बुक दे दें भाई, आप बुक दे दें इन्हें, थोड़ी सी आवाज़ ऊंची रखें ताकि इसमें भी आ जाए ना। ये वो ये डेफिनेशन से पढ़े,
Letters are frequently used for communication with Letters are frequently used for communication with parties outside the organization.
आवाज़ ऊंची रखनी है। जी बेटे।
Larger organizations typically define standard layouts for letters.
अच्छा बेटे ये क्या करते हैं, अपनी ना लेआउट्स बना कर रखती हैं, जो स्टैंडर्ड्स बेटे क्या हैं ऑर्गेनाइजेशन है, ये ना लेआउट्स बना के रखती हैं। अब डेली बेसिस पे इन्होंने बेटे चालीस पचास साठ लेटर लिखने होते हैं, ठीक है। वो हर दफ़ा बेटे लेटर जो है ना नया नहीं लिखते, वो क्या करते हैं इसकी बेटे एक लेआउट बना लेते हैं, ठीक है। आ, वर्ड सुना कभी टेम्पलेट, हाँ ये बच्चे ने बोला है, ठीक है, टेम्पलेट का वर्ड सुना बेटे, ये टेम्पलेट बना के रख लेते हैं। ये नीचे आप जाएंगे ना, उन्हें कहेंगे सर ये मेरा फॉर्म निकाल दे, तो वो सिर्फ ऊपर आपका नाम वगैरह या सब्जेक्ट चेंज करते हैं और रोल नंबर बेटे सी आर एन आपका नंबर निकाल के आपको दे देंगे। अब सब इन्होंने बेटे जितनी तरह के लेटर्स लिखे होते हैं, वो कंप्लेन लेटर है, जिस तरह के भी लेटर है, इनकी ना लेआउट्स बना के रखी होती हैं, अपना सेंडर एड्रेस नीचे बेटे हेडर फुटर में डाला होता है और मटेरियल भी लिखा होता है। सिंपली क्या करते हैं, एक आधी बेटे लाइन चेंज करते हैं और वही वाले लेटर आपको फॉरवर्ड कर देते हैं। अब क्योंकि उन्होंने अपना टाइम बचाना होता है डेली बेसिस पे इतने सारे letters. Larger organisation typically define standard layouts for letters, ठीक है। अब स्टैंडर्ड होता है बेटे, स्टैंडर्ड क्या होता है आगे जाके मैं हेडर बताता हूँ ये होता क्या है। This has a benefit of saving thinking time, means an organization will issue consistently branded and style letter, ठीक है। अब इससे बेटे इनका टाइम बचता है, पहले से ये लेआउट तैयार करके रखते हैं, थोड़ी सी मॉडिफिकेशन की, एक दफ़ा मेहनत कर लेते हैं और फिर उसी लेटर को बेटे, आ, सेंड कर देते हैं, ठीक है। However, with the advancement and widespread availability of email system, letters with particular formats or in general normally used with organization and mostly for informal correspondence with external parties। कहता कि अब जो है ना एडवांसमेंट बहुत ज़्यादा आ गई है, टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल हो गया है, तो अब लेटर्स का हम इस बेटे जो सेंड करते हैं वो किस तरह से करते हैं, वाया ईमेल करते हैं, ठीक है। आप चाहे ईमेल बेटे कर रहे हैं, अब लेटर हम बेटे सेंड करते हैं डेली बेसिस पे, अब वो कहते हैं मैंने ईमेल कर दिया, ठीक है। आप जो मर्जी करें, वो कहते हैं मैंने ईमेल कर दिया है। ईमेल बेटे कोई चक्कर नहीं है, ईमेल क्या है बेटे, ये एक चैनल है एक, ठीक है, उसके ऊपर जो सेंड किया जा रहा है, जो ये वाले बेटे फॉर्मेट के साथ चीज सेंड की जा रही है उसे हम बोलेंगे लेटर है। अब मेमो के फॉर्मेट के साथ जो ईमेल की जा रही है बेटे उसे हम ईमेल नहीं कहेंगे, उसे हम क्या कहेंगे, मेमो सेंड की है। लेकिन जनरली हम क्या कहते हैं, मैंने ईमेल कर दिया, ठीक हो गया बेटे। ये बेटे जो ईमेल है ये व्हाट्सएप पे भी जा सकती है आप लोगों की, ये लेटर, ठीक है। बस आप फिर इसमें व्हाट्सएप में व्हाट्सएप का चैनल यूज किया, उसी तरह से हम ईमेल में चैनल यूज करते हैं। तो जो फॉर्मेट बेटे लेटर का फॉर्मेट यूज किया जा रहा है तो वो लेटर जा रहा है वाया ईमेल, मेमो का बेटे यूज किया जा रहा है तो वाया ईमेल जा रहा है। रिपोर्ट बेटे हम अगर सेंड कर रहे हैं किसके, ईमेल के थ्रू, लेकिन क्या कर रहे हैं बेटे रिपोर्ट, क्योंकि फॉर्मेट कौन सा यूज किया जा रहा है, लेटर का, मेमो का, रिपोर्ट का, ठीक है। अब जिस चैनल के थ्रू जा रहे हैं ईमेल, तो जनरली आपने यही सुना होगा कि इसने मुझे ईमेल, आप बेटे जब बैठेंगे तो वो कहेगा सर जी ईमेल आई है, वो कभी भी आपका सबऑर्डिनेट आके ये नहीं कहेगा सर जी लेटर आया है, ठीक है, सर जी मेमो आई है, सर जी रिपोर्ट आई है, वो आपको ये कहेगा सर जी वो केपीएमजी से ना एक ईमेल आई है, वो चेक कर ले जरा, ठीक है। एक्चुअली वो ईमेल नहीं होती, या तो वो रिपोर्ट होती है, मेमो होती है, या ठीक है लेटर होता है। ओके हो गया बच्चों। अच्छा, letters may be drafted according to the purpose and targeted readers that dictate style and tone amongst letters formats are used in business, ठीक है। अब ये टारगेट लेटर बेटे भेजे जाते हैं, इसमें ना एक फॉर्मेट बेटे यूज किया जाता है। अब आपकी सारी बुक में ना बेटे ब्लॉक फॉर्मेट यूज करना हमने, बड़ा सा करके लिख लें बेटे। आई कैप की तरफ से बेटे हमने आपका जो जितना भी काम लिखने वाला है ना बेटे, इसमें क्या क्या लिखना है, इसमें प्रेसी लिखनी है, इसमें लेटर, रिपोर्ट, मेमो में से एक चीज लिखनी है, इसमें ऐसे लिखना है, ठीक है, आर्गुमेंटेटिव राइटिंग लिखनी है। इन सारी राइटिंग पर्पस में एक ही हमने फॉर्मेट यूज करना है और वो कौन सा वाला है, ब्लॉक फॉर्मेट में लिखना है, ठीक हो गया बेटे। किस में लिखना हमने, ब्लॉक फॉर्मेट में। अब ब्लॉक फॉर्मेट क्या है ये बेटे मैं रोजाना बताता रहूंगा बेटे, ये भी ब्लॉक फॉर्मेट है, ये भी ब्लॉक फॉर्मेट है, ठीक हो गया बेटे। ओके, ये ब्लॉक फॉर्मेट अभी इस पे जो है ना मजीद बात करेंगे। This chapter discuss block format. This is the simplest and common letter format where content is left justified. अच्छा बेटे, इसमें बेटे जो कंटेंट होता है, कंटेंट क्या है, मैसेज है, डेटा है, इंफॉर्मेशन है, कॉरेस्पॉन्डेंस है, ठीक हो गया बेटे। वो हमेशा बेटे लेफ्ट अलाइन करनी है। लिखने के बाद बेटे कंट्रोल प्लस एल। लेकिन बेटे आपको ना इसको करने की जरूरत नहीं है, क्यों? इंग्लिश चलती ही लेफ्ट टू राइट है। कभी मैंने उधर से लिखते हुए इधर आया हूं, उर्दू उधर से इधर आती है राइट टू लेफ्ट, लेकिन इंग्लिश बेटे लेफ्ट टू राइट ही आती है, ठीक है। तो जब भी आप लिखना शुरू करेंगे अंडरस्टूड है कि बेटे आपकी जो राइटिंग है ना वो लेफ्ट अलाइन ही होगी, ठीक है। इसका मतलब है कि बेटे आपने यहां से लेटर स्टार्ट किया, बेटे ये लाइन है मेरे पास, ठीक है, और यहां तक आ गया। मैंने कोई भी लाइन बेटे, हर लाइन बेटे, हर पॉइंट को बेटे यहां से ही स्टार्ट करना है, मैं यहां से स्टार्ट नहीं करना, मैंने लेफ्ट अलाइन ही करना है, ठीक है। ओके हो गया बच्चों।
तो हर चीज को एक तो बेटे लेफ्ट अलाइन ही करना है, आपने कुछ भी नहीं छोड़ना। फॉर एग्जाम्पल आप में से काफी ज्यादा बच्चे या हंड्रेड परसेंट बच्चे जब भी लेटर या एप्लीकेशन लिखते थे फर्स्ट ईयर में लिखते थे, आप बेटे जब सैल्यूटेशन डियर सर लिखते थे, डियर सर के बाद डियर से थोड़ा सा आगे सर के नीचे से स्टार्ट करते थे, ठीक है, थोड़ा सा आगे से जाके बेटे पहला पैराग्राफ का पहला वर्ड स्टार्ट करते थे, दूसरे पैराग्राफ का भी बेटे पहला वर्ड वहां से स्टार्ट करते थे जहां पर पहले पैराग्राफ का पहला वर्ड अस्सलाम वालेकुम स्टार्ट किया था, ठीक है, याद आया? अब ये लेफ्ट लाइन नहीं है, इसको बेटे बोलते हैं फर्स्ट इंडेंटेशन। क्या बोलते हैं? फर्स्ट इंडेंटेशन, ठीक है। कभी ये लफ्ज सुना है फर्स्ट इंडेंटेशन? फर्स्ट इंडेंटेशन ये होता है कि आप बेटे लेफ्ट लाइन से एक टैब स्पेस के साथ लिखना शुरू कर रहे हैं, वन टैब स्पेस के साथ। ये कीबोर्ड पड़ा हुआ है हमारे पास, ठीक है बेटे, ये बेटे सिंगल स्पेस होती है, ठीक है। ये वाली जो कैप्स लॉक के ऊपर होती है ये टैब स्पेस होती है, ये कोई छह सात पांच छह सात सिंगल स्पेसेस के इक्वल होती है। एट नहीं, ये सेटिंग चेंज भी हो जाती है, चलो एट कर लो, ठीक है, खुद आप इसकी सेटिंग कर लेते हो। ये बेटे एक टैब स्पेस से आप ना स्टार्ट करते होते थे, थोड़ा सा आगे जाकर, ठीक है। कोई भी चीज है ना, जितनी भी राइटिंग बेटे आप देखेंगे, अपनी सारी बुक्स खोल के देखें, आपका हर पैराग्राफ बेटे वो एक फर्स्ट इंडेंटेशन के साथ, ये नहीं, ये मैंने ब्लॉक फॉर्मेट से मैं नहीं ना लिखी हुई, ठीक है। अच्छा चलो इसी में देख लो, नंबर वन लिखा हुआ है ब्लॉक फॉर्मेट के नीचे। अब नंबर वन डॉट के बाद हेडर के दरमियान जो बेटे स्पेस है ना, ये क्या है? ये बेटे वन टैब स्पेस है, फर्स्ट इंडेंटेशन है, ठीक है, ओके हो गया बेटे। अब फॉर एग्जांपल के नीचे बेटे आई कैप है, ये भी फर्स्ट टैब स्पेस है। अब क्योंकि मैंने इसे बेटे ब्लॉक फॉर्मेट में लिखा है, इसमें नहीं है अपनी बुक में, ठीक है। बाकी आप दुनिया जहान की कोई भी बुक उठाएं खरीदे, उसका पहला पैराग्राफ बेटे आपको फर्स्ट इंडेंटेशन में मिलेगा, लेकिन आपने बेटे फर्स्ट इंडेंट नहीं करना, ठीक है, आपने बेटे इंडेंट, ठीक है, नहीं करना, किसी सूरत भी आपने इंडेंट नहीं करना, ठीक है बेटे। ब्लॉक फॉर्मेट कहता है आपने जस्टिफाइड करना है, किसको बेटे? पैराग्राफ्स को। क्या करना है बेटे? जस्टिफाई करना है। कंट्रोल जे लिखने के बाद आपने अपने पैराग्राफ में कर्सर जहां पर मर्जी रखा और कंट्रोल का बटन दबाते हुए आपने जे दबा दिया। बेटे इतना लेट ना आया करो, बहुत ज्यादा डिस्टर्ब हो जाते हैं, ठीक है। अगर पंद्रह बीस मिनट लेट हो जाओ ना फिर ना आया करें, फायदा कोई नहीं है। अच्छा बेटे इधर आओ फ्रंट पे, या ये इधर बैठ जाओ, चार बच्चे बैठे हैं, सही है। कंट्रोल जे बेटे, आपने पैराग्राफ लिखने के बाद इसे क्या करना है बेटे? जस्टिफाई करना है, ठीक है। अब जस्टिफाई क्या होता है बेटे? ऑटोमेटिकली मैंने कहा लेफ्ट लाइन होगा, ओके, ऑटोमेटिकली लेफ्ट लाइन होगा, ठीक है, लेकिन बेटे राइट लाइन ऑटोमेटिकली नहीं होगा, मतलब वो कॉर्नर पे जाके बेटे वो लाइन खत्म नहीं होगी। जो छोटा वर्ड है बेटे, ये वाली लाइन बेटे इधर आ जाएगी, जो कोई बड़ा वर्ड आया है तो बेटे ये इधर आ जाएगी, ठीक है, ओके। फॉर एग्जाम्पल बेटे मैं ये लिख रहा हूं यहां पे, बेटे ये मैंने लेफ्ट लाइन तो कर दिया, ठीक है, अब बेटे यहां से तो लेफ्ट अलाइन बेटे ऑटोमेटिकली हुआ, आपने नहीं करना, ऑटोमेटिकली हो गया, आपने इंडेंटेशन भी नहीं करनी, लेकिन वहां से बेटे आपने राइट अलाइन करने के लिए इसे जस्टिफाई करना है, ठीक है। आप बेटे अपना कर्सर यहां पर रखें, कर्सर समझते हो, माउस को, माउस को आप अपने, ठीक है, यहां पर रखें, इस पैराग्राफ में जहां पर मर्जी रखें, ठीक है, या इसे सिलेक्ट करें। आपने बेटे कंट्रोल जे का दबाना है तो ये बेटे कुछ इस तरह की सूरत हाल हो जाएगी, जस्टिफाई हो जाएगा, ठीक है, ओके हो गया बेटे। तो इधर से भी आप लोग बेटे अलाइन हो जाएंगे और उधर से भी ऑटोमेटिकली हो जाएंगे, ठीक है। अब ये चीज है, अब ये एक पैराग्राफ है, क्या लिखा बेटे, ये एक पैराग्राफ है, ठीक है, ओके। अब एक पैराग्राफ लिखने के बाद आपने क्या करना है बेटे, इंपॉर्टेंट पॉइंट दोबारा गौर से सुनिएगा। ये जिगजैग लाइन बेटे किसको शो कर रही है, वन लाइन स्पेस को। किसको, वन लाइन स्पेस। बेटे एक पैराग्राफ जब कंप्लीट हो जाएगा आपने क्या करना है, एक लाइन छोड़नी है। यहां पर लाके जब एंटर करेंगे तो इस लाइन में आ जाएगा जिगजैग लाइन में, फिर एंटर करेंगे तो बेटे नीचे वाली लाइन में आ जाएंगे, डबल एंटर करेंगे तो एक, एक लाइन छूटेगी, ठीक है। इसमें आते हुए आपने एक लाइन छोड़ के फिर बेटे दोबारा से नया पैराग्राफ बेटे स्टार्ट करना है। ये बेटे पैराग्राफ का आगे वो बॉडी का सवाल है, सही है, फॉर्मेट का नहीं है। ओके हो गया बच्चों, सही है। ये कल परसों का सवाल है, अभी सिर्फ फॉर्मेट पे बात हो रही है। एक पैराग्राफ है बेटे, हर पैराग्राफ के बाद आपने क्या छोड़नी है, लाइन छोड़नी है, ठीक है बेटे। अच्छा अब बेटे नहीं, फीचर्स इसी वजह से देखो इसमें इसने बात बताई हुई है, ये वन लाइन स्पेस वाली इसी में जो पढ़ रहे हैं हम। अच्छा बेटे, in this chapter the simplest and common letter format where content is left justified and single spaced except for a double space between paragraph. समझ आई? सिंगल स्पेस बेटे विद इन दी पैराग्राफ, ठीक है, और बेटे कहता है कि डबल स्पेस बिटवीन पैराग्राफ। समझ आई? सिंगल स्पेस कौन सी है, ये वाली है बेटे। इन इसमें से जब एक ही पैराग्राफ में पहली लाइन से दूसरी लाइन में आ रहे हैं तो सिंगल स्पेस है, पैराग्राफ अभी कंप्लीट नहीं हुआ। दूसरी लाइन से तीसरी लाइन में आ रहे हैं तो दोनों के दरमियान सिंगल स्पेस है, ठीक है। जब पैराग्राफ मेरे बेटे खत्म हुआ, यहां पर डबल स्पेस देनी है हमने, डबल स्पेस देंगे तो एक लाइन छूटेगी। कंप्यूटर पे लिख के देखिएगा, यहां पे आप लिखेंगे, एक दफा एंटर करेंगे नीचे वाली लाइन में आएगा, फिर दोबारा उधर से बेटे आप एंटर करेंगे तो फिर एक लाइन छूटेगी दोनों के दरमियान। तो single space within paragraph, double space after paragraph. समझ आ गई? पैराग्राफ चेंज करना है तो डबल एंटर करना है और सिंगल स्पेस देनी है, ठीक है। सिंगल स्पेस मतलब सिंगल लाइन स्पेस।
डबल एंटर का मतलब है ये बेटे प्लीज आप लोग जो है ना अस्सी फीसद बच्चे ये करोगे, दो लाइनें छोड़ के आ जाओगे डबल एंटर के, ठीक है। तो मैंने वीडियो निकाल के आपको दिखानी है कि गधो मैंने कहा था कि डबल एंटर करने से एक लाइन छूटनी है, सिंगल एंटर करने से नीचे वाली लाइन में आना है आपने, ठीक है। अक्सर औकात आप बेटे दो दो लाइनें छोड़कर आ जाओगे। आपने कहा था सर डबल एंटर स्पेस, मैंने कहा double enter space gives one line space, ठीक है। डबल एंटर स्पेस का मतलब है एक लाइन स्पेस देना, ठीक है। और लाइन स्पेस को मैं बेटे जब भी अपने बोर्ड पे लिखूंगा जिगजैग लाइन में लिखूंगा नीले मार्कर के साथ, ठीक है। इसका क्या मतलब है, एक लाइन मैंने दोनों पैराग्राफ्स के दरमियान छोड़ी है, विद इन पैराग्राफ मैंने कोई लाइन नहीं छोड़नी। ओके हो गया बेटे, सही है। अच्छा बेटे अभी हमने क्या बात की है, लेटर के किस चीज के बारे में बात की है, फॉर्मेट के बारे में बात की है, ठीक है। अभी हम बेटे फीचर्स के बारे में बात करने लगे हैं, ठीक है, लेटर्स के फीचर के बारे में बात करने लगे हैं, ठीक है। टोटल बेटे इसके जो मैक्सिमम है बेटे वो टेन फीचर्स हैं। कितने फीचर्स है बेटे, अभी बताता हूँ फीचर्स होते क्या है, ओके। अच्छा जी, कितने हैं जी बिजनेस लेटर के फीचर्स? टेन है। अभी मैंने फीचर्स लिखा है वर्ड। पहले नंबर पे भाईजान मैं कहता हूं सेंडर्स एड्रेस, ठीक है, या इसको बेटे हम बोलते हैं हेडर। क्या बोलते हैं बेटे? हेडर बोलते हैं, ठीक है। दूसरे नंबर पे बेटे मैं बोलता हूं डेट, सेकंड नंबर पे आती है बेटे डेट। थर्ड पे आती है बेटे रेफरेंस लेटर, क्या आता है? Reference letter. फोर्थ नंबर पे बेटे मेरे पास आता है सब्जेक्ट, रिसीवर्स एड्रेस। फिफ्थ पे बेटे मेरे पास आता है सब्जेक्ट। सिक्स पे बच्चों मेरे पास आता है सैल्यूटेशन। सेवन पे बेटे मेरे पास आती है बॉडी। एट पे बेटे मेरे पास आती है क्लोजिंग। नाइन पर आती है बेटे मेरे पास सिग्नेचर। और टेन नंबर पे बेटे मेरे पास आता है इनक्लोजर। बेटे दस हो गए हैं, ठीक है। टोटल कितने हैं बेटे? टेन है, ठीक है। अच्छा टोटल बेटे मेरे पास है टेन, इसमें से eight features are essential, two features are non essential. इसका मतलब है फीचर्स दो कैटेगरीज के अंदर डिवाइड होते हैं, एक इसेंशियल फीचर्स है, एक नॉन इसेंशियल फीचर्स है। ठीक हो गया बेटे, इन दोनों में क्या फर्क है? फर्क ये है कि इसेंशियल फीचर्स बेटे अगर आप लिखते हैं तो नंबर मिलेंगे, अगर नहीं लिखते तो आपको नंबर नहीं मिलेंगे। नॉन इसेंशियल फीचर क्या बेटे, अगर आप लिखते हैं और सही लिखते हैं तो नंबर फिर भी नहीं मिलने, अगर आप लिखते हैं और गलत लिखते हैं तो नंबर कट जाएंगे। तो इससे बेहतर है आप ना लिखें। नॉन इसेंशियल गैर जरूरी, इसेंशियल बेटे जरूरी। इसेंशियल लिखने हैं, सही लिखने हैं, नंबर मिल जाएंगे। नॉन इसेंशियल लिखने हैं, सही लिखोगे नंबर नहीं कटेंगे, नॉन इसेंशियल नहीं लिखोगे नंबर नहीं कटेंगे, तो इनको बेटे हम काट ही देंगे। ठीक है, इनमें से बेटे दो चीजें हैं जो कि नॉन इसेंशियल है, तो कम मारो जरा, आधे से ज्यादा बच्चों ने सही बताया है, किसी से पूछा होगा या पहले किसी क्लास में बैठे होंगे हैं। अच्छा, दो बेटे इसमें से नॉन इसेंशियल है, वो रेफरेंस लेटर है और इनक्लोजर है। ठीक है, अब ये क्यों है बेटे, ठीक है साइलेंट कर दो, ये नॉन इसेंशियल बेटे क्यों है, ठीक है आज इस पे बात कर लेते हैं, टाइम थोड़ा है। अच्छा, अभी बात हो रही है बेटे जो लेफ्ट अलाइन करना था हमने, वो किसको करना है, सारे ये फीचर्स को बेटे लेफ्ट अलाइन करना है। लेकिन मुझे ये बताएं, हम सारे फीचर्स को बेटे जस्टिफाई भी कर सकते हैं? नहीं, जस्टिफाई हम सिर्फ किस में करेंगे, बॉडी में, क्योंकि पैराग्राफ्स उसी में बनाना है। शाबाश, ठीक है, जस्टिफाई हम उसी में करेंगे, लेकिन लेफ्ट अलाइन बेटे सारे को ही करेंगे। ठीक है, सारे लेफ्ट अलाइन ही होंगे। ओके हो गया बच्चों, ओके जस्टिफाई भी हो गया। अच्छा, दूसरा लाइन स्पेस है बेटे, मैंने कहा लाइन स्पेस कहां पर देनी है, पैराग्राफ्स के बाद, ऐसे ही है, ये बोला ब्रदर, पैराग्राफ्स के बाद हमने एक लाइन स्पेस देनी है। अब एक नई चीज ऐड कर रहा हूं, हर फॉर्मेट के बाद, हर फीचर के बाद आपने वन लाइन स्पेस भी देनी है। हर फीचर के बाद जब फीचर चेंज हो रहा है आपने बेटे एक लाइन स्पेस देनी है। ठीक है, फीचर कौन सा बेटे, सेंटर खत्म हो गया है, डेट खत्म हो गई है बेटे, लाइन छोड़नी है, रेफरेंस लेटर, रिसीवर से एड्रेस, सब्जेक्ट के बाद भी लाइन छोड़नी है, सैल्यूटेशन के बाद भी, बॉडी के बाद भी, क्लोजिंग के बाद भी, सिग्नेचर के बाद भी। ठीक हो गया बेटे। क्या करते जाना है, एक फॉर्मेट एक फीचर हमने कंप्लीट किया, उसके बाद डबल एंटर स्पेस करनी है for giving one line space. Okay ठीक है बच्चों, वो कर दी। रेफरेंस लेटर के बाद भी हमने क्या करना है बेटे, एक लाइन स्पेस देनी है डबल एंटर के साथ। फिर डेट लिखने के बाद भी बेटे हमने ऐसे ही करते जाना है। सही है बच्चों, ओके। सबसे अच्छा, आप अगर बेटे इसे ऊपर नीचे कर देते हैं, सेंडर की जगह पे रिसीवर और रिसीवर की जगह पे सेंडर लिख दिया, सब्जेक्ट बेटे सबसे पहले लिख दिया, डेट बाद में लिख दी, आप बेटे गए। ठीक है, आपने लाइन नहीं छोड़ी, आपके बेटे मार्क्स कटेंगे। ठीक है, आपने एक चीज लिखी नहीं है, मार्क्स कटेंगे। आपने बेटे इसकी अरेंजमेंट खराब कर दिया, सब्जेक्ट ऊपर लिख दिया, रिसीवर एड्रेस बाद में लिख दिया, ये भी बेटे आप गए। ठीक है, तो ये ऐसी गलतियां हैं जिन पे बेटे किसी तरह का कोई आई कैप ने कंप्रोमाइज नहीं करना। क्लियर बेटे, समझ आइए? अभी तक कोई ऐसा बच्चा जिसको जो भी क्वेश्चन है बेटे वो पूछे, जिस, जिस तरह का भी क्वेश्चन है अभी तक आज वाले लेक्चर में वो अभी पूछे। क्लियर है? कल से मैं पूछना शुरू करूंगा, सही है? अच्छा ओके हो गया बेटे। अब सबसे पहले कहता है कि सेंडर एड्रेस है या हेडर है। अभी हम ना सेंडर एड्रेस को बात नहीं कर रहे, अभी हम किसकी बात करेंगे बेटे, हेडर है। हेडर समझते हो बेटे क्या होता है? हेडर समझते हैं क्या होता है? नहीं बेटे, जब भी कोई भी ऑफिशियल डॉक्यूमेंट आपने लेनी है ना, उसके ऊपर देखिएगा बेटे, फॉर एग्जांपल राइज से हमने लेनी है, तो ये बेटे राइज का लोगो है। कोई भी चीज है जो रजिस्टर्ड होती है बेटे, उसका लोगो भी होता है। एक कंपनी है उसका एक ट्रेडमार्क होता है उसका बेटे, यहाँ तो आपने देखा होगा कंपनीज होती हैं, एक छोटा सा बेटे टीएम लिखा होता है या बेटे आर लिखा होता है, ऐसे करके लिखा होता है ना। अब रजिस्टर्ड का मतलब है रजिस्टर हो चुकी है, ट्रेडमार्क का मतलब है कि आपने एक नंबर के लिए, टैक्स नंबर के लिए बेटे अप्लाई किया हुआ है अभी, ठीक है, अप्लाई कर दिया हुआ है अभी वो, ठीक है, अभी प्रोसेस में है, ठीक है, रजिस्टर्ड हो जाती है जब वो ट्रेडमार्क खत्म कर देते हैं तो आर आ जाता है, ठीक हो गया बेटे। अब वो जो है ना एक कंपनी रजिस्टर हो जाती है। अब कुछ जो है ना हेडर चलते हैं, आपने कोई भी अपना काम करवाना है, नीचे जाएंगे ऑफिशियल डॉक्यूमेंट, आपने बेटे फीस अपनी हेडर पे ही जमा होनी है आपकी, ये हेडर है। आपने बेटे रेजिग्नेशन लेटर जिस तरह का मर्जी एप्लीकेशन, आपको एप्लीकेशन फॉर्म मिला होगा किसी बच्चे को, किसी लिए मिला था ना उस दिन अप्लाई करने के लिए कि सर ये हमें पोर्टल दे दे, तो उन्होंने जो आपको बेटे फॉर्मेट दिया था उसे हम हेडर बोलते हैं। हेडर में क्या होता है बेटे, टॉप पे कंपनी का नेम लिखा होता है, ठीक है, इस तरह से बेटे ये कंपनी का नेम लिखा होता है, कंपनी नेम। ओके हो गया बेटे। यहां पर बेटे ये लोगो लगा होता है, लोगो होता है, ठीक है। किसी भी तरह का कोई भी ब्रांड उठा के देख ले बेटे, हर चीज़ पे उनका लोगो होता है। और इतने इतने बेटे करोड़ों रुपए की वो एडवर्टीजमेंट करते हैं और कुछ भी नहीं लिखा होता, सिर्फ उन्होंने लोगो लिखा होता है, दराज का एक्स लगा होता है, ठीक हो गया बेटे। तो सिर्फ लोगो चल रहा होता है, फेसबुक का लोगो है। अब शर्ट एंड टाई वाले कुछ भी नहीं लगाएंगे, अपना सिर्फ बेटे लोगो लगा देते हैं, ठीक है, पोलो बना देते हैं कि लोगों को इतना पता चल जाए कि ये क्या है बेटे, ब्रांड है और ये लोगो सिर्फ और सिर्फ कि इस ब्रांड का है, ठीक है। कंपनी नेम होती है बेटे, उसमें जो है ना ये लोगो आपने रजिस्टर कराया होता है, ठीक है। ये लोगो बेटे वाटर मार्क भी होता है, वाटर मार्क समझते हो? आपके पास कुछ नोट्स होंगे, टीचर के नेम बेटे वो बैक पे लिखे होंगे, ठीक है, उसको वाटर मार्क बोलते हैं। वाटर मार्क बेटे किया होता है। और बेटे ये जो है ना इसको बोलते हैं बेटे हेडर, ठीक है, इसको क्या बोलते हैं बेटे, हेडर है। अब कुछ चीजें बेटे फुटर में भी होती हैं। आप जो एफएससी में बेटे टेस्ट वगैरह अकेडमी के देते थे, नीचे बेटे अकेडमी का नेम लिखा होता था, एड्रेस होता था और फोन नंबर होता था और ईमेल वगैरह होती थी, ठीक है। तो इन चीजों को बेटे आप हेडर में भी लिख सकते हैं और फुटर में भी लिख सकते हैं, ठीक हो गया बेटे। जो भी बिजनेस कम्युनिकेशन होती है बेटे किसी के दरमियान भी, इदारों के दरमियान, वो आपके लेटर जो मैंने कहा ना लेआउट्स बना के रखते हैं, स्टैंडर्ड लेआउट, वो यही है, टेम्पलेट बना के रखी हुई है, बस उन्होंने कॉपी पेस्ट करना है इस लिखने वाले हिस्से पे, ठीक है, इसी हिस्से पे बेटे कॉपी पेस्ट करना है और लेटर फॉरवर्ड कर देना, ये पहले से मौजूद है, ठीक है, हर पेज के ऊपर यही होती है। आपको क्या लगता है कि ये आ, जो लिखने वाला है उसने हर पेज के ऊपर बेटे ये लिखा है चैप्टर नंबर फाइव आर्गुमेंटेटिव राइटिंग, अलहदा अलहदा जाके हर पेज पे लिखा है? नहीं, पेज नंबर नहीं, बस एक कमांड देनी होती है कि पेज नंबर देते जाओ। ये मैंने हेडर पे लिखा हुआ है बी डब्ल्यू सी एस और फुटर में मैंने पेज नंबर लगा दिए, तो जितने पेजेस बढ़ते जा रहे हैं खुद ही पेज बढ़ते जा रहे हैं आगे, और वही वाला हेडर फुटर बेटे ऑटोमेटिकली चलता जा रहा है। आप हेडर फुटर को जो है ना चेंज नहीं करते, सिर्फ यहाँ पर लिखते हैं, वो ऑटोमेटिकली बेटे एक्सटेंड होता जाता है आगे, ठीक है। तो हेडर और फुटर बेटे इसलिए कि कम्युनिकेशन जो है ना हो सके एक कंपनी की दूसरी कंपनी के साथ। अब यहाँ पर, यहाँ तो आप बेटे हेडर यूज करेंगे, यहाँ आप क्या यूज करेंगे, सेंडर एड्रेस यूज करेंगे, ठीक है। अब मुझे बताएं आप क्या यूज करेंगे, हेडर यूज करेंगे कि सेंडर एड्रेस? शाबाश, आपने बेटे हेडर यूज नहीं करना, आपने सेंडर एड्रेस यूज करना है। हेडर उसने यूज करना है जो कंपनी चला रहा है, तुसी की चला रहे हो रक्षा? हाँ, आप लोग बेटे अभी कुछ भी नहीं चला रहे, आपने सिर्फ और सिर्फ एक दफा कम्युनिकेट करना है, तुसी केड़ा दफा अटेम्प्ट देनी है, अल्लाह करे एक ही दफा आपने बेटे ये अटेम्प्ट देनी है, और आपने कोई उनसे और वापस उसने बेटे आपके साथ कम्युनिकेट भी नहीं करना, करना है तो रिजल्ट की सूरत में ही करना है आई कैप ने, ठीक है, और किसी सूरत में नहीं करना। लेकिन जो ही आप बेटे बी डब्ल्यू सी एस पास करके आगे जाके अपनी सी ए करने के बाद फर्म बनाएंगे, आपने बेटे ये अपनी हेडर को रिप्लेस कर लेना है, सेंडर एड्रेस को रिप्लेस कर लेना किस में बेटे, हेडर के साथ। ना आपके पास कंपनी है, ना आपके पास कोई लोगो है, ना रजिस्टर्ड है, ना ट्रेडमार्क है, ना बेटे उसका एड्रेस है, ना उसकी ईमेल है, तो भाई हेडर किधर आ, हेडर की तो ये एसेंशियल्स है, हेडर ये सारी चीज़ें होंगी तो हेडर होगा ना, सही है। तो हेडर को बेटे साइड पे लगा दें, हेडर हम नहीं पढ़ेंगे, ठीक है, हम इसकी जगह पे रिप्लेस करेंगे बेटे किसको, सेंडर एड्रेस को, ठीक है। तो इसका मतलब है हेडर का काम हमारे साथ नहीं है। हम हेडर को डिस्कस नहीं करेंगे क्योंकि हमने सिर्फ एक दफ़ा लेटर लिखना है और बेटे हम म्यूचुअल कम्युनिकेशन आई कैप से करनी भी नहीं है, ठीक है। वन साइडेड कम्युनिकेशन करनी है हमने, फिर हम कोई फर्म नहीं चला रहे, इंडस्ट्री नहीं चला रहे, ना हमारी कोई कंपनी है, ठीक है। तो इसको बेटे हम रिप्लेस करेंगे सेंडर एड्रेस के साथ। बाद में जो है ना जो दूसरी कंपनीज वगैरह करती हैं वो फिर किससे रिप्लेस कर लेती है बेटे, हेडर के साथ। यस ब्रदर,
जब कंपनी टू कंपनी लेटर लिखेंगे तब तो जरूरत पड़ेगी हेडर।
नहीं पड़ेगी। आप एज ए कंपनी के तौर पर एज ए पर्सन लिख रहे हैं, ठीक है, अपने नेम में आप उसमें फिर हम सेंडर एड्रेस है, इस पर कल, कल बात होनी है, फिर हम उसमें ना सेंडर एड्रेस में क्या है कंपनी वाली चीज़ें हैं वो हम ना लोगों के बगैर मेंशन कर देते हैं। टॉप पे हमने अपना नाम लिखना है फरहान चौधरी, नीचे जो है ना हम लिख लेते बेटे चार्टर्ड अकाउंटेंट, ऊपर नवीद अंसारी लिख लिया, फिर चार्टर्ड अकाउंटेंट बेटे जॉब टाइटल डेजिग्नेशन आ गया, थर्ड पे कंपनी नेम आ गया Rise Premier School of Accountancy, fourth पे हम बेटे एड्रेस लिखते हैं street address New Garden Town 15 block, ठीक है, और लास्ट पे बेटे हम सिटी नेम लिख देते हैं लाहौर। तो सेंडर एड्रेस को बेटे जब हमने इसे रिप्लेस किया, सारी चीज़ें देखे, कंपनी नेम भी मैंने लिखी है, डेजिग्नेशन भी लिखा, नेम भी लिखा, एड्रेस भी लिखा और सिटी नेम भी लिखा। अब दो चीज़ें मैंने कॉन्टैक्ट और ईमेल आईडी नहीं लिखी, ठीक है, दूसरा लोगो नहीं लिखा, तो इसको हेडर को मैंने रिप्लेस कर लिया किसके साथ, सेंडर एड्रेस, सेम चीज़ें हैं दोनों चीज़ें, सही है। अगर कंपनी की तरफ से लिखना है आपने, आप कंपनी रन कर रहे हैं तो फिर आप, सही है, अगर कंपनी रन नहीं कर रहे तो फिर हम एज ए स्टूडेंट लिख रहे हैं तो 100% बेटे हमने as a student sender address में ही जाना है, हमने हेडर में नहीं जाना। लेकिन ये बताना ज़रूरी होता है, ठीक है। इसने आगे जाके ना एक हेडर बेटे यूज़ किया भी होगा। जी जी, पेज नंबर 139 पे देखें, ये APCI Lahore limited private and confidential, ठीक है, ये उसने ना हेडर यूज किया है, फिर मैंने उधर लिखा हुआ है और सेंडर्स एड्रेस लिखूंगा मैं, ठीक है, मिल गया। तो इसमें बेटे हमने क्या करना है, और लिखना है। ये प्राइवेट एंड कॉन्फिडेंशियल बेटे क्यों लिखा जाता है, जो इसमें ना बेटे प्राइवेट एंड कॉन्फिडेंशियल कुछ ऐसी कंपनीज होती हैं जिनकी फिजिकल एग्जिस्टेंस वो नहीं बताना चाह रहे होते। ऑनलाइन बेटे दराज से आप चीज़ें मंगाते हैं, वो अब घरों से भेज रहे होते हैं अपने, ऐसे ही है ना, घरों से बेटे वो चीज़ें जो है ना पार्सल कर रहे होते हैं। वो कहते हैं सर जी हमारी कोई ऑफिस नहीं है, कोई स्टॉक नहीं है हमारा कोई, ठीक है, कोई वो नहीं है जहाँ पर हमने चीज़ें स्टॉक की हैं, तो वो अपनी फिजिकल एड्रेस नहीं बताते, उन्होंने सिर्फ ईमेल, फ़ोन नंबर और बेटे कंपनी नेम और लोगो दिया होता है। उसमें क्या नहीं दिया होता, एड्रेस नहीं दिया होता, फिजिकल एड्रेस नहीं दिया होता, क्योंकि होता ही नहीं है इसमें। इसको उठाओ, ठीक है, फिजिकल एड्रेस उसमें नहीं दिया होता, वो शेयर ही नहीं करना चाहते, तो उसकी जगह पे बेटे वो क्या लिख लेते हैं, प्राइवेट एंड कॉन्फिडेंशियल लिख लेते हैं, ठीक है। आप भी चाहते हैं, आपने बेटे दफ्तर नहीं बनाया, फर्म आप चला रहे हैं, अपने घर में बैठ के बेटे फर्म चला रहे हैं, आप मीटिंग बेटे जूम पे ही करते हैं, आप फिजिकली किसी से नहीं मिलना चाहते, ऑफिस में नहीं बुलाना चाहते, आपने अपने लेटर के हेडर के ऊपर बेटे आप कंपनी नेम लिखा है और नीचे बेटे क्या लिखना है आपने, private and confidential, no physical existence, ठीक है। दुनिया में इतनी बड़ी बड़ी कंपनीज हैं जिनके बेटे कोई ऑफिस नहीं है, बड़ी हैं बहुत ज़्यादा है, ठीक है, वो फिजिकली बेटे नहीं है। IT की वो जितनी मीटिंग करते हैं वो जूम पे करते हैं, मतलब दो दो साल इंटरव्यू करके एम्प्लॉय दो साल रहता है, कभी मिले नहीं होते, लाखों रुपए उन्हें उसे सैलरी भी जारी होती है, वो बेटे ऑनलाइन ही काम कर रहा होता है, ठीक है, उसे पता ही नहीं होता मेरे बॉस का किधर वो ऑफिस वगैरह, ठीक है। तो कल तो टेस्ट है, आप लोगों ने अच्छे से ए टू डी बेटे प्रिपेयर करके आए। और क्या था, चैप्टर टू, चैप्टर टू बिल्कुल अच्छे तरीके से इग्नोर करके आए, ठीक है। और सिर्फ ए टू डी बेटे आपने सिनोनिम प्रिपेयर करने हैं और ये एसेंशियल फीचर्स के बारे में पढ़ के आना है, ठीक है। कल बेटे आधा घंटा हम टेस्ट और आधा घंटा बेटे सेंडर रिसीवर एड्रेस फीचर को भी डिस्कस करेंगे। अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।